लिल्ला रफ्माने रहीम, असलाम अलेकुम, खुट मोरिंग और वेल्कम टू जुगन एट हॉम प्यूर्ट, हमारे मुल्क में बहुत से ऐसे नौजवान हैं, बहुत से यंग लोग हैं जो बेरोजगार हैं, जो बहुत स्यादा परिशान हैं, फैनेंचली और वेल्के सिर्फ नौजवान नहीं, बहुत से ऐसे लोग जो मिडल एज में आ गए हैं, उनके पास जॉब नहीं है या उनको समझ नहीं आ रही कि अब वो मजीद अपनी लाइफ में, अपने करियर में क्या करें जिए जिन्दगी का सफर जो है वो वैसे ही बड़े केसे में मुश्किल होता है, तुफ होता है, बहुत चीज़े हैं जो हम सेस करते हैं, डेली लाइफ में जो हमें डाउन करती हैं अब वकर हमारा करियर या रोजी रोटी कमाने का जो वाके हैं वो हमारे लिए पॉजिटिव ना हो या हम किसी वज़े से किसी नेगिटिव सिचुएशन में ठाश चाएं, तो ये चीज़ मजीद और डिप्रेशन या एंग्जाइटी या स्ट्रेस या गुस्ते का बाइस आज सोचा कि एक बड़ा इंपोर्टन टॉपिक है कि हम जब अपने करियर का इंतखाब करते हैं तो हमें किन बासों को जहन में रखना चाहिए वह कौन सी चीज़ हैं जिनके बारे में हमें सोचना चाहिए, और जिन्दगी में किस स्टेज पे, किस पॉइंट पे हमें ये और ये सैसले लेने चाहिए, उता ये है कि हम अपने आपको यंग एज पे सोचते हैं मा जब याद हम सूथी थी कभी मैंने कुछ बनना था, कभी मैंने कुछ बनना था, वैसे चाहँ आठाव कर पूचा कि पुछा कि क्या बना है तो मैंने का था बड़ाओ के अक्टर मैंने पुलीस को भी जॉइन करना था, मैंने फायरफाइटर भी बनना था, ये सब चीजे वहन पे गुजरती हैं, लेकिन हमारे में किस चीज का पुटेंचल है, हम क्या कर सकते है, क्या नहीं कर सकते, ये ना तो हमें कोई गाइट करता है, और धंग एच पे इंसान के पास इनसान के इंटरिस्ट को, कि मतलब आप क्या काम कर सकते हैं, कितना जा करने का शौक है, और क्या आपको काम कर भी सकते हैं के नहीं, इन सब चीजों को मझे नज़र रखना होता है, ये न अवकॉस आपकी बेस कितनी स्ट्रॉंग है, फाउंडेशन, अब वो बेस कहां से आ या फिर कहीं पर भी जॉब साट करते हैं, कुछ महीनों के बाद या तो बोर हो जाते हैं, या वो नौकरी छोड़ देते हैं, तो ऐसा क्यों होता है, इसके तीछे तिरफ उस जगा की इन्वाइर्मेंट का तालुक नहीं होता, कि मतलब एडिवरामौल के ऐसा है, इसमें जो एक्टर्स हैं, जो एक्टिंग छोड़ते हैं, सेल्स की तूल में तले जाते हैं, क्यूँ? क्यूंकि तो समझ के तैसला नहीं किया होता, लोग अब तर उनिवर्सिटी से जब गाटूएट से ते हैं, या फुद जब मुझे आरे हैं, जब यूनिवर्सिटी से अपनी दिगरी मेरे हाथ में आई, आपको बता नहीं सकती विवर्स में कितनी ओवर कॉंसिटेंसी मुझे लगता था कि बास, I am set, मैं बाइर निकलूँगी से और लोग लाइनों में खड़े होंगे, मुझे जब देने के लिए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ है, छे महीने स्ट् देने के बिल्स देने हैं, करोर और चीज़े करने हैं, यह जो हमें एक ओवर कॉंसिटेंस कॉलेज और उनिवर्स्टी में देरिया जाता है कि दिगरी के बाद जॉब मिल जाएगी यह नहीं होता, उसके लिए मेनत करनी पड़ती है, भार के मुमालिक में बड़ी यंग वहाँ पर वर्क एक्स्पीरियंस आसल करते हैं, यह वो तरीका होता है जानने का यह इंट्रिस्ट किस पर रख है, तो जुरूरी बात यह है कि हम अपने यंग्स्टर्स को राइस साइंस पर गाइड करें, और इसी गाइड़न्स से रिलेटेड हम आज गप्शप्र जुग में होते हैं, और कि अब आफ दौर रहे होते हैं, और रेस लग रही होती है, तो कोई एक इंसान ही फिर सेकंड फिर थर्ड, और बाकि सारे जो होते हैं बस, वो इस रेस का हिस्सा थे, लेकिन कोई पुजिशन नहीं ले पाए, तो अगर आपने अपने करियर में, जैसे हम में बहुत जगा पढ़ी हैं, और बलकि इन्हीं स्ट्टिस्टिक्स के बेस पे में ये बात कर रही हूं, कि बहुत से गाहों पे आपको ये पढ़ने को मिलता है, कि जब लोग, जब कोई भी इंसान अपनी जॉब चार्ट करता है, तो वो पांच दफा जगाएं चेंज करत है, एक लीस्ट, तीन से पांच दफा, तो यानि के तीन से पांच दफा जॉब चेंज करके फाइनली किसी एक जगा पर जाके इंसान तिकता है, और बहुत से लोग होते हैं, तो तिकते ही नहीं है, आप उनका रजमे देखे निकालके तो एक जगा तीन महीं ने काम किया, एक जगा साल काम किया, क्यों? तो अगर हम अपने आपको, देखें, अगर मैंने काम करना है मेकानिक का, लेकिन मैं जॉब कर यूँ बैंक में, तो मैं हर वप्त उसी काम के बार में सोचती रहूंगी, जो मैं करना चाहती हूँ, और पाइज देखें, कोई भी काम बुरा न कोई ऐसी सर्विस होनी जहां पर आप कॉल करें और कहें कि छे से आठ बचे के जर्मियान आपको भी किसी को भेजना है और को साफ करने के लिए, क्योंकि बहुत से वरकिंग लोग जो होते हैं, उनके बच्चे स्कूल में होते हैं, वो बहर होते हैं, पिर जब वापिस आते और बच्चों ना अकेडमी जाना होते हैं, तो घर पे छिरफ एक सर्टन टाइम के लिए वो होते हैं, और वो घर में किसी को अकेले छोड़ना नहीं चाहते हैं, तो एवन आप सफाई जारू कोचे के बिजनिस को काम को बिजनिस में कनवर्ट कर सकते हैं, लेकिन सोच और और उसके साथ passion इसलिए हमेशा क्यों पैशन को profession बनाने जिन्दगी आसान हो जाएगी आज का सवाल करियर का इंतखाब के वक्त हमें किन बातों को जहन में रखना चाहिए 042-992-00628 पे आप कॉल कर सकते है mjlptv.com.ck पे एमेल कर सकते है www.facebook.com.ck पे आप इसको प्याइड कर सकते है 21 महमूद वजनवी रोड पीटीवी सेंटर लो पे तूट खेज सकते है अगर लाइब स्ट्रीमिंग के थूप आपने हमारे प्रोग्राम को देखना है तो www.ptv.com.bk पे जाए पीटीवी लाइब से क्लिक करें और पीटीवी रोड पे क्लिक करें पीवर्ट आगे वटते हैं हमारे साथ एक बहुत भी यंग इंट्रालेंटिस आर्टिस्त हैं पहले भी हमारे प्रोग्राम का हिस्था बन चुके हैं शुजा एहसान हमारे साथ है शुजा के साथ हमें जोइन किया है काशिव पुषीज में अन्बेट इटार करियर का इंतखाब करते में किन चीज़ों को ख्याल या मद्दे नगर रखना चाहिए जो आपने बोला वह बहुत तक सहीता मैं आपको बड़े जोर से सुन गा था कि कही हमारा इंट्रेस्स किशीज में है हम क्या बनना क्या चाहरे वही बात कि हम अगर जो बनना चाहरें अगर हम किसी और कुल में चले जएंगे तो हम उसी कोई तोटी जाएंगे और दूसी तरह भुल्फिल नहीं कर पाएंगे और बे दिली से काम करेंगे अजी बरी इसकर आप फुल्फिल नहीं कर पाएंगे इंपक्र मैं अभी अपनी डिग्री मैंने कम्लीट किया वी बी अनर्स की मुबारिको माशाळा थैक्यू सो मच और मैं मुझे बहुत तारे मेरे जो रेलेटिव्स हैं मामा भी वह कह रही है कि कलो आप साथ जौब भी कुई देखो साथ बिसनेस भी होना चाहिए तो मैं आला सी दौएं करता हूं मेरा इसी में रिस्क चला आदल पुछा मुझे ना कहीं जौप करनी पड़े पर देखो मैंने भी काम दी किया साथ में पने करियर को पुसू किया जब मेरा करियर चाल पड़ा तो फिर मैंने दूसरे काम से step away किया तो कोई और काम करने में भी शरम नहीं होनी चाहिए पैसन तो आप अपना पुसू कारी रहे हो यह बिलकुल बिलकुल आप तो शाय दम्नी सही कह रही है साथ साथ एक अद्वाइस तेरियों कुके आपके उमर में भी बड़ी हूँ और थोड़ा सा यह फिलकुल बिलकुल बिलकुल एक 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 पीरियन्स है तो यह चीज जो है ना तो रोजी रोटी तो इसनान ने कमाने मैंने अभिश के आप जासे ही मेरे साथ भी हो जाए बहुत सी द्वाइएं हैं आपके साथ क्योंकि देखो मैंने कॉफी शॉक्स में काम किया मैंने सफाई का भी काम किया मेरी एक्चुली जॉब ऐस जानिटर थी उनिवर्सिटी के दिनों में क्योंकि इसम पैसो का इशू आ रहा था हमेशा में एक ही बात आप ते से जो जहां ही तैलेंटेट लोगों तो यह कहते हूं कि देखें खर का सिस्टम भी चलना चाहिए यह बिल्कल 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 पैस्टिन को कुछ सू करते रहो तरते रहो इंशालला आपको इसमें बहुत कामियाभी देगी और फिर आप जब सोचेंगे आप आतिक असलम को देखें अलीजपर को देखें उनकी दिवनीश को देखें मेनस करके तिरफ इस फील्ड में नहीं दूसरे काम भी उन्होंने किये जब तक जब तक इसमें थाई तरह एक अधिस्मी आया कि जब भी तो नहीं दिए जब लगना ना आप जी बितीशन आप चाहें जाए कासबड़ी मेरे की बुकिछ करते हैं अथकते हैं रजैना अए गिए मेरा इस ही अच्छ सर्ग रेड़ाना ता हैं गूइक विछ दुख करें तो सक्कूंट मेरा कुछी अच्छ AriCRokत करनता hmm जब मुझे पंच पिर्टिक सर्ग घ्र जब मुझे सर्ग करता था теперь और है नद फिरा कुछ के मेरे खाल से कलाम आपेश करेंगे शायद चुरू मेरे ना बचाम अशकी तरफ आएंगे अफकॉस यदी प्यारी सी शेफ मैविश हमारे साथ हैं हमारी भी मेरी यह यह मेरी है असलाम अलेकु मैविश मेविश मेश्माद सलाम किसी जुदन आप मैं बिल्कुल ठीकूँ अचा मैं विश मेश में यह बताईए कि आज आपने किछिन में बंद रखेंगे तो मुझे लगा शायद बंद कबाब बंद रहा तो बंद कबाब नहीं हमें आपने बीफ बर्गर बनारी हूं और उसके साथ में बिंक्स बनारी हूं बंद कबाब अधरा था और हो कुछ करैर किर आप दी करीओंड़ा इस बिल्कुल अशी हिए गवर्कांट पेले पहले पहले कामें तो आप पुंकि अजय जरू जब अभी ज़ादा काम बेल्कुल आसे ही एघए अशए जिए नोलिज लोगों को अभी बहुत ज़ादा पे तुगाना नाले के घुटे ले जी तेखी है, खरे घुटे लेगए ला है। में किनले करने हैं किसी ऑर नां, पर रही है। एक किसी ने कोई चैज काम नहीं है। अब मुझे खाना पकाती हमारे कि यह बट बड़ा आठ अगर इसको समझा जाए। तो यह अपने पने शौकी बात है, हमेशा उस चीज से फोकस करना चाहिए, जिस चीज में आपकी दिल चस्पी हो, अगर आप इंटरस्ट नहीं लेते हैं, तो आपको वो काम कभी नी करना चाहिए, क्योंकि आप उसमें कभी भी वो कामे अपनी हो सकते हैं, मेरा यह खियाल है तो कि आपप कर भी रहेंगे, कंटीनी ही कर लेंगे एक साल, दो साल, तीन साल लेके बाद में आपने वहीं आना है जो आपने दिल में चाहिए, जो आपको पसंद है, और बात यह ए के काम को सिंसेरिटी के साथ आथ निसके ताताय आपका दिल जुड़ा होते हैं, इस दिन पहले ही मैं सुबा निखनी हुग छे बचे फर से बीच में अपने चुचे बेटे के साथ अवरा साधा के टाइम स्टेंट किया लेकिन ने चाम का दिन जब ने घंटे गने मैं चुचे ने सुचे बेसे लेकिन किया है ने सुचे मेरे ने थाकरा हो पाओं इसने सुट के के लिए लेकर ब dual ज। हुग तरूं गा अजगरा। विभी से काम करना है, तो मैंने का एक एक काम करूंगी, चाहे पाउं दुख से, तो मस्ट नहीं है, अब ये बताये, थे रेसिपी क्या है, आज मैं बनाने जा रहे हैं, सब्सक्ते प्रएल ही हमारी जो रेसिपी है, वह है बीफ बर्गर, इसमें मैं ले रही हूं है, बीफ न कालीमेश निमा वो एक किलो इसमें डालूंगी दो अंडे नमक, एक चाय का चमच, कालीमेश चाय का चमच, छीज के स्लाइस हैं, एक बर्गर बन दी हैं, आठ, मक्छा लूंगी चार खाने के चब़, शलात के पते, एक गठी, टमाटर तीने दश और गयान लूंगी एक चाय बझापने मकषन कीमे के अंदर दालना है और बख्यी आपने पैन में डालके। उसको बहुत जड़ा ओयल में व्राइन ही करना है। बहुत लाइड है। जो पैपी हैं जाते ही फ्राइज हुझते हैं विसके बाद हमने बन के चाइक बन लगा सकते हैं। जो आपको पसंद है और आप उसको प्लेंग भी रख सकते हैं चीज के साथ, बिल्कुल, तो यह हमारी पहली रिस्पी है, सेकेंड हमारी रिस्पी है, हॉट स्पाइसी विंग्स, इसमें चिकन विंग्स ले रही हूँ, विस्किन एक किलो, नमक असरी जैका, सुर्ष मिश पाउडर होंगी, एक च पाकिस्तानी विंग्स हैं, इसमें मैं कोई रहनी नहीं जा रही है, बिल्कुल डिफ्रेंट है, आपने इसको दही के अंदर जितने भी डॉयर मसाले हैं, वो डालने है, लेमन जूस राल देना है, उसमें हमने विंग्स को मैनिनेट करना है, तकरीम अगर ओवरनाइट करें हैं, उतने ही और में अपने जादा ओयल में डालना है, तो हमारे होट, स्पाइसी विंग्स रेडी होज़गे हैं, तो यहां पर मेरे खाल से ब्रेक की तरफ जाते हैं, अगर ब्रेक में जाने से पहले, शिकर मैं करें, नन्य मुल्ने से भाई मेरे सास हैं, तो इनकी तरफ कि हमने जाना है. शुरत क्या सुनाइंगे ब्रेक में भेशते भेशते क्योंकि तक एशख सादिया अर्शच ने आकर सितारों का हाल बताना है, और पतानी वो सितारों का हाल अच्छा बनाएंगी या उनको बदार्बावर शख तब आ होगा जब अल्ला की नाम्ता शुरू ला शरीक नहूँ बहद हूँ ला इलाह इलाहू शंक तब्रेज गर खुदा अपनभी खुश बहादा इलाह इलाहू तेरे ही नाम से हर इतदा है और तेरे ही नाम से हर इंतहा है तेरी हम्दो सना अलहम्दलिला के तू मेरे मुहम्मद का खुदा है अल्लाहू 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 के जमी जब ना थी ये जहा जब ना था चाद पूरद ना चे आसमा जब ना था राज हक भी किसी पर या जब ना था राज हक भी किसी पर या जब ना था जब ना था कुछ यहा जब ना था कुछ यहा आवगे तू ही तू अल्ला हूँ अल्ला हूँ पहुचे मैं राज में अर्च तक मुस्तफा जब ना माबू दो बंदे में परदा रहा जब माबू दो बंदे में परदा रहा जब मालाएक ने हज़रत से जुक के कहा तारी मखलूक में अकनु मातू ही तू अल्ला हूँ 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 अल्लावू। वेल्कम बैक व्यूवर्स जैसे क्या आप जानते हैं जब ये रोयल पाइशन का पोडेस्टल सांड मेरे साथ होता है तो वक्त हो गया है आपने विलकुल सही गैस किया अब हमारा question of the week का आपने बेसिकली जो भी होगा सवाल उसका जवाब जो है हमें इन बॉक्स करना है यानि कि डिरेक्ट मेसेज भेजना है प्लीज हमारे Facebook के पेज के उपर मत लिखिएगा www.facebook.com.com पर जाएए हमें इस सवाल का जवाब दीजे डिरेक्ट मेसेज करके या इन बॉक्स करके तो रॉयल सायन का question of the week ये है इस पेज़सल सायन को जीपने के लिए पाइड़ी के दिन हम दो करते हैं करांदा जी और उसके अंदर से नेकल जाए हमारे बिनर का नाव तो हमारा question है मुगल बादशा जांगीर का मकपरा कहां पर है मुगल बादशा जांगीर का मकपरा कहां पर है A. तैसलाबाद, B. स्याल कोट, C. लहौर, D. कराट्री Welcome back from the break viewers हमारे साथ आपकी मेरी सब्सके ज्यादा मेरी सेवरित साधी अर्शत मेरे साथ है आज में सरे extra लाट करी हैं सबके साथ गूई पता नहीं आज महारी पिट्टर जोगों के मूठ ठीक मी हैं और नहीं है लेकिन साथ गौहाँ की प्यारी सी साथ है अससलाम अलेकूं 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 असलाम आज मेरे साथ आज को क्वेस्चन बड़े बड़ा आप से डिरेक्ली पर्टेइन कसकर कि करियर के इंतफाब करते हुए हमें किन बातों का ख्याल रखना चाहिए और किन चीजों को बड़े नजर रखना चाहिए अज अन अस्ट्रोलिटर आपका उसके वारे में भी एक अपिनियन होगा बलकुल अज़ा इसमें सबसे अगर जोई चीज है वो होता है कि अगर आप को ऐसा करियर अगर आप चूज कर जाते हैं जिसमें आप चाहते नहीं है और फोर्स फुली अगर आप उसको घरवालों के फोर्स करने पे या अगर आपको लगता है कि आपने M.B.A. ही किया वार है और उसके बाद आपको किसी बिजस वील में ही जाना चाहिए जबकि आपका शॉक है तो फोर्स के भी मुजिक में है, कुकिन में है, किसी और चीज में है बसकर हाए और खैने सब हो तुछा में हैं तो आपके पीन कित में किसी सब JAMESM however a unified नहीं परेंगी अगर आपधल में है तो अब हम चाहें किसी सब बाचएये वां अगर जितना पिछला ताम पिरिए है कि 22nd of June तक सब तो कह चीज सी के प्लीज अवेर है कोई स्टेफ न लें कोई राइस्न में तो सीन्ग यह सब चीज़गे और यह पिछला जितना भी टाम पिरिए था ये अलमुस नो बाबा मेंचन करती दी कि जिसमे के डेक नीज आप ऐसी समझते हैं या मैं साथ सब कोशिश करती हूँ कि समझाऊं भी मार्स और मर्कृ की ट्रांजित हो गई है यह दोनों प्लानेट जैमना से मूव कर गए हैं कैंसर में हम स्कार करते हैं एरीज से तापके हरें को उसके बारे में बता जा सके एरीज आप लोगों के लिए अब यह वो ताम पर आप मेंटली रिलाक्स हो जाएंगे जो यह मार्स पर अच्छी पूजिशन तो नहीं होती है इंटु कैंसर लेकिन आप लोगों के अब वो जो एक पान जाएंगे अपने अंदर एक सुकून आजाएगा रिलाक्स हो जाएंगे और आप चीजों को अब जो कहते हैं कि सीथू नहीं हो जाता है जिसका यह ग्लास सीथू है क्लियर लिव आप अपनी चीजों को समझ सकेंगे देख सकेंगे और जहां पे कंफूजिंस थी आप आप लोग कोई ऐसी नया इनिशियेटिव लेंगे अगर कोई जॉब स्विचिंग आएगी कोई भी ऐसा मामला आएगा तो आप लोग उसको अब अच्छे पॉजिटिव वे मेंगे क्यूंकि इससे पहले एक इंफूजिं का ताइम पीरिट है लेना चाह भी रहे थे तो न आप लोगों के लिए तुप से पहला तो यह है कि आपकी पर्सनल लाइफ में बड़ा अच्छा ताइम पीरिए दोस वा सिंगल इन लोगों के सरिष्टे आने रिलेशन शेप इन सब चीजों के लिए तो बहुत ही इससे आउसम ताइम पीरिए आप लोग बिल्कु पर्श पे आप एक लोग इससे आपने हाए है के लोग करना चा रहे हैं वहां अपर अपने कि मुख्ण् हार हिए आपकी स्पार की बात ओया है आपक्षी compliant है यह को और मेरिया proPower की स्वेट ऐत तो अब हिस्तुन मुच पर्शा की अलैसम तो यह इसम पिलोग ऑर और के सा यह फिल तो तो प्रेट अब कर लिए टे उसां, उसे इनिशेटीव लेंगे जो आप लोग इनिशेटीव बूद पर रखे रिए थे वह अब लोग उनमें इनिशेटीव लेंगे कुछ भी स्टेट की चीज़े थी जो लोग जॉब से रिलेटिड हैं वो लोग इस चीज में अब बिल्कुल फैसले कर लेंगे और यहां पे source of income कोई निया आएगा कोई निया सारोबार हो कोई निया step हो कोई भी चीज लो अब रहु अर्ष्टा में अधर रहु आएट रहु आउस तो इस वेरी पॉजिटिव साइब जो चीज आपकी रूपी भी थी अब वहां पे इंशाला आप लोग के लिए पॉजिविटिविटी आतेगी जितना मेरे पिछले वीक में आप लोग को आप लोग के हाले सराव की तियों और बार बार आपको बुली बात रहु रह रहते हैं वही कहरी कि आप दी इस इसे किसके बाद हलाट बेख तर होंगे आप लोग के लिए सबसे ज़्यादा कॉम्लिकेशन से स्पेशली उनके रिलेशन्शिप के हवाले से आप लोग के लिए इस वकाद स्पेशली नेम फिल्म स्टेटर्स कोई बहुत अच्छी चीज और आप लोग पावर अपने नफ्स में सूस करेंगे जो लोग समझ लिए के बलंकली फैसले करने चीजों को और जो भी आप लोग करेंगे आप लोग को फेवर जाएगे जैमना इस ठीके एक से जादा किसी चीज में इन्वाल होना that is related to your work कोई भी step हो सकता है यह वो time period होते है जहां पर बंदा कहता है अगर एक bank account है तो मैं दूस्ता किना खुल वाल हो यह इन्हें कि इस तरही चीज भी small small things से रहे के small issues से रहे का बड़े issues हार करहां से आप लोग अपने अपने आपको एक बड़े पावरफुल इंसांडर फील कर रहा तो तो जैमना आप लोग ते लिए इससा time period है so a very very positive time period for जैमना इसे यहां पे थोड़ासा ख्याल रखिएगा अपने बाची इतने चीजों में जो भी आप बात करें जो भी आप चीज करें उसमें ख्याल रखिएगा आप ठीकी वजह से जो इतनी अथी position बनीनी है तो चीजें कहीं खराबना हो जें यहां आप किसी से लड़ना पड़ें कोई जग्रा ना हो जें को इस तैसी issues आ सकते हैं otherwise this is a very good time period अब आज आते हैं Cancerians आप लोगों के लिए आप लोगों के लिए आप लोगों के लिए इस लीक में जो अब time period साथ हुआ है यहां पर आप लोग कोई नया initiative ले सकते हैं related to work and all that scenario कि इसे पिखला जितना भी time period आप लोगों के लिए बुज़रा है वहां पर कुछ परस्नल लाइफ नो डाउट disturbance यह सब चीज़ें बहुत ज़्यादा रही होंगी ठीक है और जो भी मामलात आपके खराब होए थे यहां पर आप उसको patch up की तरफ जाएंगे जो लोग patch up की तरफ जाना चाहते हैं otherwise new relationship, new मामलात इस तरफ भी जाएंगे लेकि ज़्यादा तरफ आप लोग अपने पिछली जो लाई सा उसी को सुधारने की तरफ आप लोग का रुजाना तो चीज़े रहेंगी and all of a sudden यह सब चीज़े सब मामलात होंगे सेकिन में आप लोगों के जो work scenario है यहाँ पे कोई नए contracts आएंगे, नए मामलात आएंगे, पिछली चीज़े खतम होंगी और all of a sudden बिल्कुल नई चीज़े start होंगी तो it's a very positive time, very positive time, तोच समझ की चीज़ों को कीज़ेगा कि यह जो भी आप काम करेंगे आपके, आपके, आएना आने वाले काऊपी लammे अर्स्ते पे इवटो के यह जो देनके एएगा आप ना आ आने वाले कापी लंबे अच्टे पि इन चीज़ों कि इस इज़ेगे तो अब गुट ताइम पीड एगरी वे बिलकल यह अलमोस तच्छी है मुझे अबी कुछ दिन पहले एक इस अब आदमी मिला था उसमेरी सेकल देखी ज़िए कैटे अब अच्छा बच्ताने वाल गार जली है कैसा अब अपने अपनी मुखले देखी है अब अच्छा बच्छा है वाओ आपने भी तद्रीक करती है इंशाला आप पॉस्टिव ही सोचना चाहिए चिज़ पॉस्टिव ही होती है बाइट वे हम जो अपने दिमाग में अवाजिन करते हैं जिस तरह यह NLP ट्रेनिंग करती है यह प्यूर्णिविस्टिक प्रोग्रामिंग आपको पता है कि आप अगर दिमाग में बार बार अपनी एक इमिज़ लेकर आए कि आप उस प्राम्यादी के लेवल पे हैं जो आप चाहते हैं आप पहुंग जाएंगे अगर आप हगाना आपको आपको बEROगा है यह पता ही होगा फो पता की हाई हमेगा तो यह पता करदो लिए आप लोगों के लिए नो डाउट इसला टाइम पीरिट मिक्स्चर सा रहा है पॉजिटिविटी नगितिवी दूंचिज साथ साथ रही है लेकिन आप लोग भी कहीना कहीन तनहाई का शिकार है अपने लेशनशिप में बहुत से लोग एक रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स रही होंगी चीजिते खतम होई होगी बड़ इस इस ताइम पीरिड जहाँ पर आप लोग अँग तो जादा फोकस अपने करियर पर रहेंगे रिलेशनशिप यह चीज़े आप लोग के लिए से सब्सक्राइब करेंगे कुछ लोग जो लोग फिंगल हैं बिलकुल शादी इन सब चीजों की तरफ अगर सोच भी रहे हैं सोचना चाह भी रहे हैं तो समहाँ फिसे कहूंगी आप उसको फिस सेकिंडरी अप्रोच रखेंगे फर्स जो आपकी प्राइटी होगी वह ज्यादा तर जो मिजॉर्टी जिनके यह सब जर्नरल रिदिंग ठीक हर एक फिर्स बर्चार्ट पर बिलकुल डिफर हो जाती हैं चीज़ें लेकिन ज्यादा अब लिए इसरकर आप लोगों का करियर आप लोगों की एड्यूकेशन हो करियर हो यह चीज़ें ज्यादा प्राइटी करेंगी इस तिल ऐसे ही है और यह ताइम पेरिड़ अब सक्सेस का है ठीक है एफ़र्ट का पहले था अब सक्सेस का ताइम पिरिड़ स्टार्ट अब भी करेंगे जिस्ता से भी करेंगे उसमें कामियापी मिलें उसके बाद किते स्टार्ट हो गए हमारे फाइस अब हम चटे पर आगे हैं तो वर्गोज वर्गोज नो डाउट आप लोगों के लिए काफी अश्ची तीज़े हो रही है और मामलात अच्छे ही रह रहे है और चुनकि मूट सिंग्स वहाँ जादा रहते हैं और जो लास्ट टू वीक्स पे आप लोगों के लिए वो कुछ इस तरह के बने वे थे कि बार बार आप लोग ना चाहते वे भी किसी ना किसी से ला रहे थे जगर रहे चीजें कुछ प्रॉब्लम्स में आ रही थी अब यह जो टाइम पीरिड यह जो वीक स्टार्ट होगा आप लोग कांसी हर तक मेंटली सेटल डाउन होंगे चीजें बेतरी की तरफ आएंगी और कोई आप लोग इनिशेटिव लेंगे चाहे वो आपका वर्क सेनारियो हो चाहे आपकी पर्सनल लाइफ हो यहां जहां जहां आप लोग के मामलाथ फसे वे थे अगर सामे पसे वे से तो वहां बेतरी आजएगी अगर रलेशन्शिप में करी ना करी तो वहां पर च्वीक हो जाएगे यह जो पिछला जिसना काइम पीरिड था इसमें आपकी एगो आपकी बहुत से मामलाथ में दखल अदाजी खुद अपनी में जे है वह आपको प्रबलम दे रही थी तो आप तिंग्स वेल बी फाइन की करता दू करेंगे जाहे वह आपका इंटनेशल हो जाहे आपका दमेस्टिक हो और जुन लोगों का काम का सिर्फला ही इसे से रएटिद रेता है यहां पर कुछ सुनाते हुए मेरी आप बैठे है बालिंपे मेरी मॉट का जोर चलता नहीं अप देखे है बालिंपे मेरी मॉट का जोर चलता नहीं है मॉट मुझे को गबारा है लेकिन मौत मुझे को जबारा है लेकिन क्या करूँ दम निकलता नहीं आफ बैठे है बालिंपे मेरी मौत का जोर चलता नहीं मेरे नाना की सुझ के दुबोने हो गही मौम कितनी शुचे मे मेरे नाना की सुझ के दुबोने हो गही मौम कितनी शुचे में मैंने पिगला दिया पस्थरों को मैंने पिगला दिया पस्थरों को इस तेरा जलती गलता नहीं है आफ बैठे है बालिंपे मेरी मौत का दोर चलता नहीं है ये अदा ये नजाकत बरां से मेरा दिल तुम से कुरबान लेके क्या संभालोगे तुम मेरे दिल को जब के आँचल संभलता नहीं है क्या कंभालो ये तुम मेरे दिल को जब के आँचल संभलता नहीं है मौत मुझी को गबारा है लेकिन क्या करू दम में चलता नहीं है Welcome back from the break viewers जैसे के आप जानते हैं साथगा हमारे साथ हैं शजाबी हमारे साथ हैं काशिभाई भी हमारे साथ हैं और उनके वर्गुनेस्ट को हमने डिसकास किया कर判की काम है मैविष और मैं क्याशन भी इनकेश मैविष शहां मैंधी क्याल हुँ साथ्टिया पाईसीज है वर्भी अहिविट साथ यह अधे जिखलती तो नहीं है तो आपकी हुर्टा अब अगर थोड़ा से लेट पड़ा हो जाती ही तो आप एरीज हो जाती हैं यानि कि सबसे पहले आप सी बारी आते हैं लेकिन I am very much happy being a Pisces और मैंने जो सब की सतारे याज़ जरके बैड़ गही हूना कि उस साबसन को तंग करना है आगे जाते हैं नेक्स कार की तरह अच्छा जी नेक्स हमाया जो जो जॉडिक ताइन है या लिब्रा लिब्रा आप लोगों के लिए बहुत ही सुकून का ताइम पीरे दबाया है कि लिब्रा की लाइफ में बहुत जादा जो देचैनी और हल्चल मचीवी थी उनके रिलेशनशिप में तो था ही उनके ट्रेव जादा तो नहीं होती है लेगिन जब कभी को ऐसे प्लैने वे होते हैं जिसका 9th house में बहुत से प्लैने थे तो बेसिकली इत रिप्रेजेंट्स पार्दर साइड, इन-लॉस, प्रेवर, ये सब चीजें एक जो house होता है वो बहुत-बहुत जो उतसे होंता है न मामलास अब आहिस्ता इस्ता इनकी लाइफ में बेतरी आएगी और कुछ जो बिजारी वाला टाइम पिरेड है इनकी लाइफ से अब जाएगा और तिंग विल बी फाइन यहां पर इनके वर्क सेनारियों में भी चेंज आएगा कोई ना पर अथारती मिलेगी, कोई ना कोई चीज में चेंज आएगा और जो लोग खास्ता हो पे बिजनेस रिलेटेड है या गर्में सेमी गर्मेंट जाब में हैं उनकी लिए कोई चेंज आएगा इसी ताइम की रिए अच्छा होगा पर इट अल डिपेंड के वो उस चेंज को किस परीके से लेते हैं विकर लिब्या अपनी बेकी भी लिए वा लिब्राई है मैंकस को भी तैसी को बिटा होच लाव तैसी इक आप बिताओ चेंज हमेशा स्केरी होता है हर बंदा ड़ता है चेंज को लेकिन कभी-कभी वो चेंज जरूरी होता है आपकी लाइफ में आगे बढ़ने के लिए या अपनी अब हर बहुं को बढ़ने के लिए और मैं एक को बढ़ हमेशा है हर चीज कर वती बेसिकी से पार हिन find state of mind है happiness के witness क्या state of mind है तो it's all dependent के आप उसको किस तरीके से लेते हो लेते है और बात है कि initially हमेशाए loan on comfortable करता है लेकिन आप जब पुर्षक्तुर। दोटें हैं, तो तभी आप अपने अपने comfort zone के लिकारे लिकारे लेंगर लिखने के लिए अच्छा टारी पीरेड हैं। कि अगर समेटी वाली बाजी कमेटी ना देवरी हो तो अक्सर निकला देवरी वे इसकाइम पीड़ी लिबरन क्यों नहीं हो अच्छा एनिवेज अब हम चलते हैं Scorpio आपकी तरफ Scorpio After a very long time, it's a time of relief for you guys as well क्यों कि बहुत से जब प्लैनेट 8th house में हो जो के evil cake house होता है यहां पे जब निकलते हैं planet तो release मिलता है जो भी कोई problem आ रहे थे आपको के inherited related मामला यानि कि property related जो हमारे वरास्ती मामला होते हैं यहां पे इस वक्त में आपको definitely favor आएगी आप लोग के जो खलाफ लोग हो थे जो family members ते हैं किसी बिरास्ते वो अब आपके favor में अपने आप आ जाएंगे तो जितने भी वरास्ती मामला जिन जिन Scorpio की life में चल रहते हैं यहां पे definitely अब आपको financial gain है, favor आ रही है और जो important चीज है यहां पे आप अपने किसी ने काम को भी शुरू करेंगे जो भी पुशिश कर रहे थे ना पिछला time period में के हो जाए start चीज़े हो जाए और वो नहीं हो रही ही तो this is a time period जहां पे आप लोग के ने काम ने चीज़ें शुरू भी हो जाएंगे 12 इस time period में expected है बगर चुनके यह अभी start है और यह अग्री कुछ time period तर continue रहेगा तो इंशाला things will be fine so it's a good start अब अब अपने next logic sign के तर सेल रहे है Sagittarius no doubt a good time क्यूंकि आपके 7th house ने ये सारे सितारों का जंगता था जिसको हम conjunction of many planets गेते हैं तो बहुत बुरा हाल था exactly आपके relationship इस वकर जो थे पिछले time period वे worst scenario में थे it's a time of relief, चीज़े बेतर है अलम्दोलिल्ला, तापके जादा सुपून में आप लोग आएंगे ऐसे तो last week भी तगरे कुछ बेतरी की तरफ गया होगा, मगर अब आप लोग का अपके तक सुकून में होंगे it's a time period of financial gain आप लोग के अगर जिसके property matters थे, buying selling थी जो भी कुछ था वो एक तो यहां पे उसमें favor आएगी चुनके इसका आप लोग के आ रहे है जेव में पैसे property buying selling हो, जो भी मामलात रुकाब ते ठीक तो यहां पे वो चीज़े बेतर हो जाएंगे आप लोग के अपनी health को पर इशू आ सकता है या mother side से कोई प्रॉब्लम आ रही है तो वहां पे थोसे किनके इन दोनों मामलात में प्रॉब्लम रहेगी या कोई लडाई या कोई इस टाइप की चीज़ mother side से कोई issues जो है वो हो सकते है जिए otherwise vegetarians a beautiful time period is going to be start from this week जो के onward रहेगा लेकिन इस week ने आप उसके असाल मिलना शुरू हो जाएगा ठीक है आप लोगों के 6th house में बहुत से planets से 6th house जुन कहुता है वो career का होता है plus आप लोगों के health का होता है तो career में इस पिसला जितना भी time period है multiple choices थे multiple changes थे multiple options थे यह time period में आप लोग finally किसी decision पे आएंगे reconsider भी कर सकते हैं मगर आप लोग finally इस week में कोई decision ले लेंगे and you will go towards that decision बस finally पकी चीज़े और उसके बाद यहां पे जो आप लोग को जो भी partnership पे आप लोग काम करें हैं कि मार्ट अंदर की आपके 7th house में है partnership पे जो भी आप लोग के काम और चीज़े हैं वहां पे आप लोग उसको दुबारा से reconsider भी कर सकते हैं या partnership सटम भी हो सकती है आप उसको दुबारा से ने पांट्रेक्स या ने चीज़ों की तरफ दिया सकते हैं तो बारा से ने पांट्रेक्स या ने चीज़ों की तरफ दिया सकते हैं so that is a good sign as well that's a good sign because mark और mercury है ना साथ so that's a good sign as well so Capricorn trust me after so long time period आप लोग अच्छी position में जा रहे हैं अड़े मिश्किल्वक्स काते है exactly 2017 मैंने को बात ही नहीं चुछता ना तुजा हाचर है मैविश अपना है साथ के चाहर दा रहे है क्योंके मुपे मजाल है क्यों मुस्कराहता है 2016, 17, 18 इसके बाद जाके 2019 आप लोगो से लिए काफी अच्छा रिट्रीका टाइम पीरिट भी है वो इंशाला चला होगा और चुछ भी के अप्रिकॉंस के कौव आप दाओ, लोगो अनवर्ज और बी अच्छी चीज़े ना चला नहीं बिश्ताथ रहते हैं अच्छी इसके बाद आजाते हैं अरो बाकी यार बाकी रोज चटो परा ऐसके बाकी दो परा आप लोगों के लिए no doubt time period अच्छा है बेतरी का है क्यूंकि आप लोग इस वक्त में कोई भी जो initiative है एक तो आप लोग अपने काम, career इस तरफ कोई नया step लेंगे, कोई ने चुंकि अब जितना भी time period start हुआ है ना और मुझ खार exotic time के लिए कोई ना कोई changes को लेकर आए रहा ह कोई new happenings new changes थिनके last week में जो time गुज़रा है new, full moon दी था तो उसने भी तो कुछ changes लेकर है होगा है लेकिन उसको हमने discuss कर गया लेकिन इस time period में आप लोग कोई नए changes, नए काम, कोई नए initiatives लेंगे, aquarium, specially you guys और जो इस relationship में आप लोग को problem आ रहे थे, आप लोग के खास्ताव सिब्लिंग में कुछ ता के अगर issues है तो आप लोग उसको बैच के किसी तरीके से resolve करेंगे, issues अपने sort out करेंगे, travel इसी time पे expected है, अच्छा बच्चों की तरफ ते, especially the eldest one, कोई अच्छा मामला होगा, आपकी उनकी तरफ से आधा तो वजब बहुत जाएगी, आप उनकी तर जो एक्वेरियस बच्चे कुद हैं, वो अपनी education के लिए कोई effort करेंगे, जो कर रहे हैं या तरफ जाएगे, या तरफ जाएगे, या कोई तरफ जाएगे, या कोई तरफ शौक आएगा, कोई कुछ नया करेंगा, मुझे ग्रम से शौक आया, मैं विछ, मैंने दो बर्गर एक ठाएगे तरफ जाएगे पता बच्चन लगर, उसके बगएर कोई कि का अधा इस जालागे डिया करो, मैंने बसने इक हम दोदर बनाएगे, जो पताल यह होनाएगे, जो जो है जालेंगे, जो नहीं होनाएगे, जो आप दो भी तिक हो तक दढ़ है और बी ठीक हैं, आ अच्छी आग इसके बार तरन आती है कि मुझे पतख रही हो ना वे जो पाइसीज के बारी आती है और पाइसीज इस दुमिया के मेरे ख़लाव दुस्मन बजाएगगे अज़ो बहुत पाइसीज अकेरी नहीं बहुत पाइसीज हो था लेकिन आप भी हैना बस ये मेरे साथ होगा और आपको तंग करना अब बेडी मेज़े से सोचो कितने पाइसे जोगते हों अच्छा बता देवी डीचेल में बताईएगा पॉइस्यांस का अच्छी पाइसे आप लोगों के लिए टाइम ओफ रिलीफ नो दाउट बहुत अच्छी चीज़ है बहुत अच्छी मामला जो आप लोगों को प्रॉब्लम जहीं थे अपने घर के हलाज से रिलेटेड फिकर फोर्टार से बहुत से प्लैनेट से टाइम ओफ रिलीफ का लेकोसिय से बहुत है और कॉए लृष नेटलीफ नेशी से और शी चिंग में मैसा हैं दो क्यालण op अधरा समयलिफ तो निसकीज़ हो सर ब्रॉब्लम जहें थी लेकिन यहां पर भी दुख कुछ इस तरह कोई नया ऐसा इश्यू या कोई कोई गुकी वी जो चीज थी उस तरह जुरूर जाएंगे और जाको रिलेशन्चिप में भी प्रॉब्लम्स आए थी तो वो चीजे भी अलहुंद लेला इसी टांप एज में स्टॉट आउट हमें की तरह बिल्कुल जाएंगे आपने तसली से पाइस्टियंस का बता दिया तरह को अब आपके सौं की तरफ जाएंगे तो आप आजाएं यहां पर कुछ सुनते सुनते जाते हैं ब्रेक की तरफ वेल्कम बैक फॉम दे ब्रेक फिवर्स बहुत ही खुबसूरत परफॉर्मेंस शुजा और काचिर की तरह ब्रेक में गये अब हम अफकॉस अपनी गुफ्तुगू की तरफ जाएंगे हमारे साथ पर्स होते हैं बैसे तो इनको किसी इंट्रोड़क्शन की जरूरत नहीं है आप इनको वेरिस इंट्रोड़न चानल पर देखते हैं हमारे साथ पी देखते हैं लेकिन कुछ थकाजे होते हैं इस काहँ के तो इंट्रोड़क्शन भी जरूरी होता है अब तो लिटरली वन केंसे या लाइक फ्रेंग्स अमारे साथ हैं इंटीर डिजाइनर है और अपन तो इंट्रोड़न भी जरूरी है अपने जो इस पुछ जारी है अपने साथ ही बहुते लोगों वेकिटे आड़े होते हैं आप लोग तो हमारे लिए डोल मॉडल्स है और आप जैसे इंस्पायर परे लोगों को ताकि वा रागे बढ़ें लिए तेन वी एजे पुछ आप And again, running his own business. Assalamu alaikum. Waalaikum as-salam. कैसी है जी जिगनाव? इल्फुल थी. जैसे कि आपने पुछा तुमेने गगा रहती ही बुरी सुछाइब? No. Then we have Subhat Qayani with us. आप motivational speaker है, psychologist है. Assalamu alaikum. Waalaikum as-salam. Thank you very much. Welcome back to the program. बहुत शुक्रिम. Okay, Tint अपनी फैमिली बहती है. फून का गोई रिस्ता नहीं है, बोटे फैमिली बन जाती है ना काम की भी. अब आप से बात शुरू करते हैं क्यूं हम Ladies First, क्यूंकि आज रहा साधाद मर्दों की ज्यादा है सावातीन से. Rare occasion for a change. इनका यही रोना रहता है. तुक मैं बताईए के, करियर का, एज की मैं मैं बात नहीं का रही, किसी भी इंसान के लिए करियर का इंतखाब करना उसकी जिंदगी में क्या इंपॉर्टन्स रखता है, जैसे life partner यह सब चीज़े हम करते हैं, करियर को की proper selection किसी इंसान की जिंदगी में क्या हमियत रखते ह इसके साथ आपको रुजाना, सुबो, शाम, रात को सोते वक्त उठना, बैटना, जागना, सोना, सोचना, सब कुछ है, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टन है कि आप करियर के decision के से लिए हैं, इसलिए कि कहते हैं कि करियर के decision ले रहे हूं या अपने relationship के decision ले रहे हूं, जिन्दगी बेखास और बहुत ज्यादा आप करेंगे, और किस एज पे और सेज पे हम आगे बास करेंगे, अभी हमने सिर्फ यह देखना है कि करियर को चूज करना कि पहुत है, क्योंकि योज मैं है हिरान होती हूं कि कितने माबाप इसको इतना lightly लेते हैं, पिखी सेगी, खेर है, उन्हें पड़ड़ है, अगे वेखेंगे, अगर एक बच्चे ने फिलोसिफी पड़ी हुई है, और आगे जाके इसने डॉक्टर बनना है, तो यह तो बड़ा मचला बन जाएगा, बिल्कुल अश्य है, बिल्कुल फिलोसिफ, माबाप भी जो है, वो हमारे हैं कि जो है कि जब माबाप कें तरफ से के बात पुछते हैं, तो माबाप को पता या डॉक्टर बनेगा या इंजिनिर बनेगा, बस दो चीजों का पता है, बाकिसी दिकापता है या मुस्य दुरा लेगे, और जो बच्चा है, उसके रिजवानाथ क्या है, वो बनना क्या चाहत अगर वो नहीं होगा तो आप रुज़ाना एक ऐसी जोब पे जा रहे होंगे, जो आपके लिए जिस स्पोस्ट्टू आपकी लाइफ को असान करे हो, लेकिन वो आपकी लाइफ को असान नहीं करेगी, बलकि आप रुज़ाना जहनी परेशानी का अखल इशक का शिकार रहें और जो जैसे एक इसी बुरे रिष्टे में, जैसे अगर आप एक बैड मैरिज में हैं और इंसान बिटर हो जाता है, वही बिटर नहीं क्योंकि बेखें, आपकी शादी हैं एक अपने काम के साथ और एक अपनी दीवी या अपने शोहर के साथ, अब बात यह है कि दोनों ज जैसे जोब कोई भी नहीं होती है, इस जोब नहीं होनी चाहिए, ऐसा क्रियर नहीं चूज करना चाहिए आपको, इसमें आप लगातार मेंटल पुशर के अंदर रहें, अगर आप ऐसे किसी जोब के अंदर हैं, तो आपको फोरन से जो है वो अपनी लाइफ को और वैसे भ आपको बढ़ने का जो खाब है, उजए अपको मल्टी टरेंज की जोड़ता है, और उसी की थूँ आप जाप जाप जाए हैं, और आप जाप सरी फीर्स में जब आप काम कर रहे होंगे, तो फिर आपके बास रसा नहीं होगा कि आप किसी एक फील की उपर या किसी एक क्रि । आपको बहुता है, यजए अजए तरह की, य tres सबस्क्रा इम आपकी तरह कानगी, और अपकी मेरे दो आपको अपके इत्की हैं र нашा यहां नहीं बढ़ने हना मेरे थे घशते परे सबस्क्राइब काई उब ही तो हम्झा पको आप जापकी तरह сколько जाप मजा ओiren हैं के फै तो उसने जब पाके नहीं तो आपने का फिर अपनी जॉब सुच कर लिए। जुगन, काम करना अस्थान नहीं है। इस भी जानती है। बड़ी दफा काम की जगा पर मसाइल होते हैं लेकिन आपको अपने काम में मजा आ रहा हुता है तो आप बहुत सी जबर्दाश कर जाते हैं लेकिन अगर आप घंच प्रोसेशन में होंगे एक तो आप ना खुश हैं, आपका मूड भी ओफ है, आपको मज़ा भी नहीं आ रहा है तो इस तकाम का प्रॉब्लम यह सी तहरी हैं आपको करना क्या है करियर स्विच करने में नंबर वन सबस्ते आहां बात यह है कि अपने अपको इस तना बड़ा गया हुआ है कि आपको आप वो जमाना नहीं रहा कि चाली साल आप एक प्रॉफेशन के साथ गुजा रहें और आप कहें कि मैं आप इसका मास्टर हूँ अब ऐसा नहीं है करियर स्विच एक चीज़ है प्रॉफेशन स्विच और साथ जॉब स्विच यह तीम चार्टरे मिल जाती है और अगर आप ना भी करना चाहें तो कंपनी आपको निकाल लेती है यह खोग को आपको कर शुच करना क्या है करिया कंपना नर्मबर वंग सबस्क्रांतल्य भात дляओं जो आपको इन आप आपको इतनों आपे पर preocupe क्या उपको जो डिटमू जाग्स नहीं नहीं और उसके इलावा उसके और अपन रहें कि मुझे अशायज़ में सेल में सब्सक्राइब कर दो एक पासे क्यों हूँ अगर मुझे पीनों जगा पर उप्रचुनिटीज मिल रही है तुम किसी भी जगा पर नाम नहीं बनाओगी अब करने तो बिलकुल ऐसे है तो बिलकुल एसे है फिर जो एक गलती हम एक जनरेशन ने मैं समझेता है बड़ी काफी बड़ा हमने गलती की एक दो जनरेशन पहले वो जो डॉक्टर एंजीनियर वाल ठपा साब बच्चे को देखे बगार वो लगाना शू कर दिया अच्छा उसके बाद उससे जो सीखा अगली जनरेशन होने का कि बच्चे को ओपन चोड़ें वो जो बनना चाहे बन जाए बोट एक्टिविटी इस दोनों नहीं चलती है आपको जो पोस्ट मॉडर्ण जमाना है जिसने रकी की है वो बच्चों को भी स्ट्रॉक्टर डंदाज में आप्शन्स देते हैं बिजनिस करवाते हैं काम करवाते हैं जो बिलियनेर्स हैं इस दक भी दुनिया में जुगन उन्हों ने खुद भी और बच्चों ने भी तीनेज से पहले जॉब्स करियर स्टर्ट कर दिया हुए और उसमें कोई इसी बात नहीं कि दिल चारा या नही जो आपने टीनेज तक बच्चे को सिखानी हैं तो एट फस्ट आउड़ सजेस्ट के हमारे जो भी लोग देख रहे हैं इनिशिली चूजी बिल्कुल ना बढ़ने कोन सा करिया शुव करना कोन सा नहीं करना एं और अब आपकोर्स उसके अब आएंगे जीज जाए किस पकर करना थी कुके आम शुर की तीमा का इस्पेक्टिव होगा तो किस एज और किस स्टेज तेज थे मैं तो मेरा तो पॉइंट पॉइव यह है कि जब बच्चा बिल्कुल तीन-चार साल का होता है को पहली नजर आजाता है किस चीज की एक डिजायर है मुझे यह लगता है ले पर पहले आपकी परस्नल स्टोरी तो पर उससे पहले यह फाइनली कंटु द लेडियों से तो अब आपकी बारी यह विताने की किसी इंसान के लिए राइस सेलेक्शन कुछ नी होता है करियर सेलेक्शन कितनी इंपॉर्टन है मुझे पता है किस सेलेक्शन के इंपॉर्टन है और को अपक्रें सस्ट्राइब करहे लिए शक्या मुझे और यह कि लिए छुछN की के बच्छे की जैसे मेरा पीन किश मै के पेंटर तो मुझे पता है की उसका किस पर फोजान है या उसके इसका चेंड बाई आगे जाए जाया है I am aware parent, she is towards arts, she is very crafty, she likes music and sometimes my husband says, music really, I am like मैं अट्रेजिडी याईए I am like, you know, 30 ari musicians इतने दुनिया में बड़े-बड़े artists पैदा हुए and they are doing really good but I don't know which profession she will ultimately choose बत चुजवित प्रफटना पार्ट पर्फटन पर्फटनिव पटने जितना लोगों को पचास पाइस साथ साल एक काम के साथ चनेक्टेश तो कोशिशी करनी चाहिए कि यह तो काम भी सोच समझ के और लाइफ पार्टनर भी यह भड़ा इंपॉर्सन एलमेंट है हमारी चॉइसी इडिकाइन करते हैं कि हमारा कल क्या होगा लोग केते हमें जो अप्रचुनिटी मिली हमने वो ली तो यह आपने कोई ऑप्रचुनिटी क्रियेट गी ऑप्रचुनिटी विवर्स किसी के गोज म क्यों कि अपने खिलते हैं और या को इसलोग पारी लोगिंटे बेंटार इस बीड़ा हैं वेल्ड़िंग विजाइन कर तो बात लिए कि एक जर्नी होती है आपकी जर्नी करेर चूष करने की कब कैसे क्या हृः अर उपने क्या क्या इस कि जुश करते हैं कि आपने पहले कर आप कोई पर अपने साथ करेंगे तो में अर इसकी बता हूं तो मेरा कोई खास तो जान नहीं था कि मुझे कहां कर जाना क्या करना है और में अगल सी फैमिली से तालक रखता हूं और मैंने एक जगे पर चौकी दारी स्टाट चुब करना है और में कार स्टाट चौकी दारी करेंगा इस लूग आप हो जितनी समझ्च थी लूजिक लूजिक करने के इस प्रीकिस को दिलकरने की कोशिश थीं वहां से मुझे केरियर की इंस्पिरेशन मिली मैंने सुचा कि यार यह कौन होते हैं बताने वाले के मेरे यह लाइफ कैसी होगी मैं वहां से बाग गया चला अगर आप इनको बूर तरहें तो यहां पर बैठे हैं अगर आप इनको बाद में उनको मिल चुका हूं अब बहुती दिवारे सामने खड़ी हो जाएंगे तो मैं खेर वहां से भाग गया और मैं तहीया किया कि मैं खुझ जहां किया करीब लोग ट्रेंड की हैं अब आपको समझ आ जाती है आपकी लाइफ में होने वाल मुखले फिवेंट्स आपको थोड़ी थोड़ी इंस्पिरेशन देते हैं और फाइनली इट कम्स तू स्पेज और मोमेंट जहां पर आपको रियलाइज होता है और मैं तो इस लिए बना हूँ यानि के आपके परेयर ने आपको चूज किया आपके सखते हैं लेकिन मुन्टीपल लाइफ इस मेंट्स की थूँ अज मेरे फादर जब मेरे सब खड़े होते हैं तो बड़े प्रूड होके बताइज कि यह मेरा बेटा है और मेरे लिए सब से बड़ी मोमेंट होती है एक पास बचाहूं कि और आप की आँख में आँख में आँशु या की ऑलाद का एक वो मॉम्मेंट और वीकनस आपकी पूरी जिंदगी का पला पंड़क देती है संटिव कितने है हसास कितने है अब आप शीज को लेकि इरिटेट पी अब एक एथी आचिठो सकता सा कि अबु ने आपकर क्या तमाशा डाल पे लेकिन आप एक यह लेकिन अपने गाल है उनने का नहीं मैं अपने बाफ को लेढड दाउन नी करूंगा और जब नीत आथ थी उब्जेक्टिव क्लियर हुआ तो माशाला देखे, अब कहां पे हैं तो थी है तो पॉड़ थी मैं बाट भीज़िए अब इस टोरी को बीट करें अब इस टोरी को बीट करें मैं इस टोरी हुआ क्या पहलेंगे हम तो तो कर जाते हैं जारे अब पहलें तो पहलेंगे आपकी भी बहुत लाइफ रफींज़िंग प्रफींग स्टोरी है इन इस इंपॉर्टन के लोग जाने नो कंपैसमन ऑफ रफॉर्स यह दन ग्रेट जॉब असल में अगें आपकी करीयर पाथ क्या होता है नाइफ प्रेटरंस होते हैं, वो डिटेंट होते हैं, तो I always wanted to be a cricketer, मुझे हमेशा से पाकेसान कहलना था, और मैं कहते हैं, और कितने अप्रोप्रोप्रेट काइम रहे हैं, अजरा मदे की बाद पासा हम आपको बड़ी दिल्चेस, के अमोमन उस जमाने में हम लोग सुनते के लिए जिसमें लोग कैसे लोग का अजर्गर है, हाँ, उसमें उन्होंने कहा कि ये देखो, क्रिक्टर बनना है, आपको पढ़ाई के क्या जरूरत है, आपको क्या करना है पड़ करना है, परड़ को देखें, इस आप प्राइमिनिस पर ही हैं, उस बरी लेकिन उसके बाद खांदानी लोग तो अफकोर्स बाकी सब भी थे, लेकिन उसके बाद पर बहुत जयदा पढ़े लिखे नहीं आए, इसके खांदानी पढ़े हैं, और वो खुछ भी पढ़े हुए, और मतलब अगर ये करना है तो आप कर लो, लेकिन पढ़ाई अपने लेकिन हम लोग वो सुनते रे, पढ़ा लिखोगे बनोंगे नवाब, खेलोगे कुदोगे खराब, और फिर घर में भी टॉपर्स थे सारे, और खांदान में मामू वगारा सारे, वो डॉक्टर्स थे, मेरी फैमिली में तो पता नहीं सकती ये मेरा क्या हाल होता है उनके सा ये तो आइंडर्स थे, बना तफ होता है, बहुत तफ और उसमें मुझे याद है, मैं भागना चा रहा था था पढ़ाई से, और आखिर पर भी अम्मी ने आके वो फाइनल सब्मेटिक बढ़ाया और अम्मी ने कहा के, मैंका अम्मी ने कहा जाओ तो पेपर दो फेल भी न मुझे वो याद आ रहा था संदिन पहले, हलकार बावज होत में जुगिन में उन्से एक मुलाकात थी, मुझे अभी भी याद है, उन्होंने कहा कि जब मैं डॉक्टर बनने की तरफ दल रहा था ना, तो मैं उन उन लोगों में से था, जो पढ़ते थे तो टॉप कर जाते पढ़ते थे तो पात हो जाते थे, तो आइस्ता-इस्ता मैं डॉक्टर बनना तो मैंने अपने वालिद साब से डिस्क्रस किया, मैंने का जी मेरा दिल नहीं चाह रहा क्योंकि मुझे तो आर्टिस्ट बनना है, तो फिर मैंने सोचा कि डॉक्टर बनना मेरे घर की मजबूर तो फिर ये दुनिया मेरे साथ मिलके जाएगी तो फिर आज भी लो पटावा दोली के होते हैं, आला अला करीशे होती वरिया वाद, बेकुल, तो वो मुझे शीज का अंगाजा उनकी ये लेट 90s की बात होगी जब ये सुना मैंने, तो मुझे अगर रिकॉल जैसे आपने और जब कैप्टन आता था, मेरे पोच कड़ा करता है कि इंसे इंट्यू लो, क्योंकि तुम बोल सकते हो, I still remember, बाकियों को नहीं कहते थे, उसके बाद जब मैंने क्रिकेट खेली, छोडी, फिर प्रिंट मेडिया में आ गया, तब भी इंट्यू किये और बोला और लिखा, फिर मैं कॉर्पेट सेक्टर में आया, तो वहां पे भी प्रडेक्शन का काम था, वहां भी जब ट्रेनिंग करना होती थी, बोलने का काम होता था, तो मुझे पिकर करते है कि यार, तुम आ और बोले, एक्स्लेन करो, इवन हमारे जो सीनिर मैनेजर होते थे थे, वो कहते है यार, हम एक्स्प्लेन आशे नहीं का सकते हैं, जैसे तुम कर सकते हैं, तो मुझे फ़हां पर भी खड़ा करते हैं, तो कहने ही चाहरा हूं के, विध डिसेंट टाइपस अफ करियर और डिसेंट एस्पेक्स, मुझे इस्टे समझाई अभी अगर मैं इसे लोग गया थे, नहीं बनाना मैं उस पर गया ही नहीं तुम कि मुझे पता था कि अपने खुछ गले में डाल लिया और दूसरा भोल तार दिया, दूसरा भोल तार दिया, आइं नोट डोलिया, लेकि इसका एलाज ये अल्टिमेटली निकला ये के, मेरी शादी फिर एक दॉक्तर सी ही जो तीन दफा गिर के संभलता नहीं है ना, इसको सेंसी नहीं आती, इसको वैल्यू नहीं आती काम्याबी की, ऐसे ही है, जिंदगी में हम सब में अप्सन डाउंस देखें, आप तो नहीं रहें और कित्नी अम्येजिंग पनोमनल स्टोरी नहीं, पैंसरी क्या बोलेगी, ल मैं उंची शागरों से पूछता हूँ, मैं उंची शागरों से पूछता हूँ, के तूटा दिल भी जोड़ा है किसीने, के तूटा दिल भी जोड़ा है किसीने, दिले उमीद तोड़ा है किसी ने कहारा देखे छोड़ा है किसी ने कहारा देखे छोड़ा है किसी ने ना मंजिल है ना मंजिल का निशा है कहां पेला के छोड़ा है किसी ने कहां पेला के छोड़ा है किसी ने कपस की तील या रंगीन क्यों है कपस की तील या रंगीन क्यों है यहां पेल को फोड़ा है किसी ने कर देखे जाना तो किछिन में है लेकिन अज्कोर एक कहानी बाकी थी औरतीन लोग तेन कहानियां किस भी कहानी सुनना जरूरी है जी। जब मैं छोड़ी थी ग्रेड 4 में हुगी। तो मुझे पाइज अपर चोटा ही है। मुझे तीटर बनने का बहु चुटा है। मैं घर आती थी अमी का दुबटा लेकी अंकी हील पैंके शीचे के आई खड़ी और थी। ती थी फर लेसं बनाती थी। बने का थी। ती थी। तो ये तो बच्चपन उसकी। फिर जब मैं मैं में अपर में में एक प्लान सोचा वा था कि हमारी बीटी तो डॉक्टर बनेगी, Mbps-doctor तीक है मैं पढ़ाकू थी। सकता हुआएपसर थी। मैं शीचित में चुक्त की। बच्री फिर कहा था वलेज था थी। तो फिर तो येर्टी अट समय नहीं सुटरा कंड था सब्सक्त मी अप्लाइब सब्सक्त काई। तो धो प्रया बेख जुए मेरे जाया होगे हैं दो साल भी मेरे जाया होगे है, घुस्टोलोग उनी आपने अपने अपने अब्बु एकटार के साथ काम करी थी, मुझे वो फीर बडी इंट्रेशन में बडा हैंड प्रोस मेरे बहन करें, उसलो कर तो खर नहीं हमें पता था वीगल वाफ टोगेदर, but she was like you can choose this, and so I chose interior design. And this was like 180 degrees difference from like a science dirty student, I mean it was a lot more. Like I would just, I was just, I was just, I had a lot of my books and I was really good at it. But then I chose interior design as my career, because I was scared too early, but I was hard working and I was gonna do it. You know, I have the potential. लेकि लेकिन न، माबात के ओपन मांड होना है। और दूसरी बात किसी और का भी उस फील में होने का एक पूछ ईवन फो वरकिंविद अर्किटेक्स इस डिटेंगा इस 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 इदाइग इस इदेग्ड का बिई इंट्रियर दिजाइगर इडियर इडियर दिजाइन से अफिरी ऑफ खिर चाला है। एक फिर भी थोड़ा चाला अथ को सब्सक्राइब भूजा परूज एक शाथ से ना इससा था हूटा ना मावाबा तो कि उसके टारिंट मैं से भी टाथ समयरा व्यूला को सब्सक्राप्रो है। मैं तो मैंने तो मेरी डिग्री माक्षिंग, साइकोलोजी, सुषियोलोजी और ये ये मेरे सब्जेक्स है अब आप ये देखें विवर्स के हम सब में शुरू कहीं और किया हम एंड आप कहीं और कर दें क्या ये ज्यादा इंट्रिस्टिंग और मजे की बातना होती कि अगर हमने शुरू ही वह से किया होता क्युकि वेरी बीडिजायर अच्टिंग में तुम्हे आई 13 साल पहले तो थो साल में काम किया उच्टे बाकी 13 अर्ज पाकिसनाद सो काफी पीरिड में गुजार लिया किसी और के चीज की काविश में क्युकि अम्मी का भी यही था अक्टिंग तो नी पढ़ने दूंगी मुझे इतना मेरा खुआप का कि लंडन में राडा है तो इस्कूल और अर्ट एं पत्री गूली किया जो भी साल में राडा है तो व में पुदिक अपका ऑप कर दो किसा अपनी इस अपनी इंख के लोगों को मुझे सबूर्ट किसने की मेरी बड़ी बहन में प्ड़ी बढ़ी कि अदिए अपा सेंड लेती थी मेरे घ enवामा से ताह ताहर तो आपका झें कर लिए आप ओना पुरा करने ज़ए टो अब कर द जो देखते हैं हम मेविश की तरह और देखते हैं के किचरने का सिच्वेशन है और अफकोर्स शुचाथा आपसे भी जानना है कि मजीद आपने क्या सुचा है तो अब बर्गर्स मुझे लग रहा है कि हमारे तैयार हो बें अब बर्गर्स भी रेडि हैं और हमारे होट-स्पाइसी रिंग रेडि है और अचके पद स्वाइड बढ़ धता हूँ अगर आपको बहुत यांग एच पे तैसे के लिए तो अगर आपको एड़ा जाता के हाँ शेफ बन जाओ तो क्या आप तो लगता है कि आप ज्यादा जल्दी तरहा है? मैं बहुत जल्दी आती और मैं इस पे अच्छी शेफ बन थी मैं भी जिसे वो कह रही थी ना कि मैं बच्छ्वर में कर थी मैं जाती थी मुझे खाना पकानी की परमीशन नहीं होती थी लेकिन फिर भी जो भी मैं बनाती थी तो उसके मैं दिखाती थी कि मैं ओडियन से बात करी अब हम ये डाल रहे हैं अब हम ये कर रहे हैं अब हम ये कर रहे हैं As a host, as an actor also, you could have made something of yourself but बोई बात है किस चीज को acceptable हमारी society consider कर थी और कुभी idea नहीं था कि मैं इस तरह मेडिया में आऊंगी लेकिन ये था कि मेरा बड़ा अच्छा स्टीविन स्रावरला कर आगी अच्छा रहे अब हम को बतानी कि मैं कितने मीडिया की ही कि जो यंगर जेनरेशन के लोग है उनके घरो में जाके उनकी मदर से बात कर चुकिए प्लीज को करने दें या आपकी इंसल्ट नी कराएगी या इस तरह का को इस्यू नहीं होगा मैंने कुए बल्के तू बोई वो वर्किन इंडिस्ट्री अल्हम्द लिला वान इस फिंगर ऑन इस फूस्ति नीज कास्टर हैं दोनों से के पेरेंट से बज़ आपके बात करने पड़ी विकुज यही कहरे थे कि आप आएग ना आप़ी तो आप से बात करेंगे तो उनको पता चल जागा के पिर पड़े लिखे लोगे अपे अपे आपे अपे अप तो ऐस फूस्ति आप बड़ाय जिल्क लिखे मैं अपो तो बड़ा ड़ा अचिक्या थे हाई हो चका अचिका अजे तो इसना मुश्किल नहीं है यह वारी अद्ली जनुरेसिंद प्रिए अशान। एक रखे अच्छुरू हे था इंशाना के लिए आणियुक्तुम्च्छु उॉद्टूब्र एंशाना के अजटूम्चुम। जूड़ेंगरें सुर्टूम्चुम। और अभी कुछ न्यू वारे हैं इंशाला और एक तो आपका भी रिलीस हुए ना गाना भी बिल्कुल बिल्कुल और उसका बड़ा चल स्पॉंस मिल रहे हैं यंशाला हुए मैंुज़ च्रण हुए बिल्कुल टुशपरिया कै। तो आपका नेधा भी अपुछ यह ना थाप जूना हैं यह दूना को भी टुरूरी है हमारे एक्षपर पर हमायरे रोल sे हमारे यूझ उनिक कहा नि अ किस तरह इंसान फॉवट करें अपनी अवलाद अपनी नीसे ने की उसकार, कभी-कभी खाला पुपो यह चाचिज जान में हाला के बहुत बेदर रोल रहा है, चुनियाला कारें आप तेडल का मेजी जिन्दगी में उनकी सपोर्ट का, तो क्या कहेंगा आपके, किस तरह आप बढ़ना चाहिए, तो आगे बढ़ते हूं को देखें, सबसे पहली चीज है, वो तो यह कि आप रुजहान देखें, बच्चे के एपिटूट बच्पन से किसी के, क्या वो खिलोनों को तोड़ता रहता है, या वो जनवरों के विछ भागता रहता है, या उसका आर्ट से इमाजिनेशन उसका बहुत जअधा थेज है, वो से चीजों को इमाजन करके गेम्स कहलता रहता है, तो इस ते कि छोटे-छोटे चीज़ चीज़े हैं, चोटे-चोटे चीज़े होते हैं, एजुकेशन जो है, बैसिकली जब एजुकेशन डिजाइन की थी तब बारा में इसका मकसद है बच्चे के अंदर महजूद पहले चे नेचल जो टैलेंट है उसके उनको सपोर्ट करने के लिए अब उसको ने चेंज कर दिये अब कहते हैं कि आप एजुकेशन लें और उससे जोड़ हुआ हमारी मर्जी के टैलेंट साफ देवलेप करें यह देखे ना, इसके अब ऊच्छे इस विए इसके अपालगी तेवर बाहर जाज के नहीं पड़ी तब तक मेरे ग्रेड्स इतने बुरे आते थे इतने बुरे आते थे मैं पो पतानी सकती एसमें मैं कुस बेटर ग्रेड आए क्योंके मैं इंडिस इटरिटर पार रही थी, सिर्क्स पार रही थी, मैं उन सब्जिक्स में गई जो जिन में मुझे इंडिस्ट था मुझे लगता है ओड़ना शुरू हो गया है, तो वो इसलिए होता है, क्योंके मैट्रिक तो हमें हर चीज पढ़ नहीं होती है, तो मैट्रिक के बाद जब आप चीजों को डिवाइड कर रहते हैं, कुछ चीजे हैं तो आपके जहन में होनी चाहिए, पहली चीज के होनी चाह देखते होते हैं पुछ को देखा, कि आपके पहला है, यह अधे अगना में होता है, यह नहीं को बहुत की बात को सिर्द कर दिखा रहे हैं, यह तो वह पहता है, क्योंके आपको अपकी इन्फेंट से उठा के तो बहुत कुछ झाए होते हैं, और आपकी क्रपेस्टी इसको भी बहुत चीजी के समझते होते हैं, उसके बाद आपकी टीचर्स हैं, उनके साथ भी आपको बात करेंगे हैं, यह कुछ इन फॉर्मल करीके हैं, जिनसे आप अपने केरीर को एसस कर सकते हैं, कि मुझे किस सिम्स में जाना चाहिए, और फॉर् को निकारे हैं, जिसके प्रोज सब जदा हो, कौन सब से कम हो, डेशनिल्टी आप उसको चूज करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपने एक करियर चूज कर लिए और पूरी जिन्दगी के लिए आपको होगा, मैंने पहले कहा कि यह मल्टी के लिंटे लिंटेड़ लोगों और जो दुनिया में बिगस्ट किलर्स हैं, उनमें वर्क स्ट्रेस सब से जदा बड़ा किलर है, तो क्या वर्क स्ट्रेस कम हो जाती है, अगर आप वो काम कर रहे हैं, जो आप उन्जॉई कर रहे हैं, यह एक सवाल, जो है, मैं नहीं अपने साइकॉलोजी की एरिया को, क्य तो यह के मैं सुमझता हूँ, एक अंस्ट्रेस पाथ है, तो इसमें मैं कोट करूँगा इसकाद को जिहोंने, वर्न बुफरन का नाम है, और उन्होंने, बिल्याने रहे हैं इसवच, उन्होंने कहा था कि मैंने आठ साल की उमर में पहली जॉब की थी, जो घरों में अख़ कि आप अगर देखें ना, दुनिया भर में, जहां जहां पर कोमों में फाइनेंशली तगरी में हैं, जो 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 लोग भी, जो अगर हम फाइनशली पाकिसान इतना सेबल नहीं हैं, तो लोग जूरूर इसमें हैं ऐसे खानदान, जो बहुत स्ट्रॉंग हैं, उनके उपर ह कुछ भी बात करें, लेकिन वो बिजनस में बहुत अच्छे हैं, वो क्या करते हैं, वो बच्चों को टीनेज से पहले ही तरफ लगा देते हैं, तो सबसे पहली बात आप जॉब करें या बिजनस करें, ये आइसा इसा मिक्स होती रहेंगी आगे फुचर में, तो आपको ड बच्चों के साथ करें, खेलें, कूदें, कुछ भी करें, तो प्रॉब्लम सॉल्विंगे ये देखें कि इशू क्या है उसको एड्रेस कैसे करना है, आज का इशू कैसे करना है, तो इसको अपने प्रेस्ट किया ना कि किस एज में करना चाहिए, आई थिंक पैसे की पैसा क पूडरें, उनसे मैंने पूछा कि आप में किसी ने कोई इन्टरंशिप या जॉब अभी तक की है, तो दो लोगोंने अच्करा किया कि हम ने की है, वैनने उसे पूचा कि आप कर रहे हैं, उनसे कहा हम ने छोड़ दी आ, ये पुछा क्यों छोड़ी, तो एक लड़के ने और कहना कि आ बड़े अच्छे फादर हैं लेकिन अपने बेटे के हाथ काटनी है तो स्पेरी में जरा सिफ यह क्लोज जिए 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 सर यह इसके क्या मतलब है मैंने जर जो उस जोब चर्पक को स्किल मिलना थी ना वो नहीं मिल दएगी उसकी किमत बारा हजाद नहीं है उसके बारा लाग से भी ज़्यादा और बात यह है के अपने हाथ के पैसे कमाएंगे तो पैसे की कदर आएगी अम्मा बहात में पकड़ाएंगे तो कदर नहीं पाउट तको का, वो अच्छेस चाहिए वो उसको एंकर लेगा उसके थूफ तूफ। मैं रखा आप जाएंगे, मेरे साथ जब भी टाइमो का ट्रांस्मिशन का, मुझे आप जब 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 जरूरत होगी, आप आएंगे, आप पाटिसिपेट करेंगे मामा मेग जब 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 एसके जृफेट बढ़ा एंगे मेल एक जब आगेख़ एक नगे का आएगी ऑप अवही मेन थेंग के वहां पढ़ा हैं सब्सक्राष ऑख एक हिले को तो अब जह का, चीख भी करें डिए गुट होगी जब टीशमी पेस और मेली के दो पॉकेट मनी दे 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 या आपकी पैंटीसाल की बेटी आपके कहरी अम्मी मुझे ना वो डाइमंड कर नेकलिस बड़ा कफंद ले दे दे खूद जाके ले यह बड़ी इंपॉर्टन चीजें हैं बिल्के इसमें फुली से वेल्यू आइड कर सकूमें जो कि मैंने जो फस्त जॉब की ना आजे मेंबर वो इतनी थोड़ी आमोंट थी के मेरा फस्त मन था उस मैंने अबगु से अडिशनल पांच आर लेके तो बिल जमा करवाया फोन का और उस दुरान हुआ क्या मेरी जूट अज मेरे काम आरहा है तो अज मेरे काम ह रहा है तो अज मैस करता है Fourth था आप क्या झ्यीूट अज आयोंगी सपध्या खर्लिंट करता है ए ग्रूबे Selbst पिलिजू हमीं कार धून में क multiph thrive on the most important thing that will decide the career for you According to me, experiential learning is really important. आप चावल करें, आप अपने बच्चे को फसिलिटेट करें, उसको आप Mandarin से खाएं, swimming classes दिरनाइं, and then they can sort of decide for themselves what they are into, what is their, क्यां का रुजान है. I think मुझे तो ये लगता है कि जो आप experience अपने बच्चे को फसिलिटेट करते हैं, वो शाइज academia is important. But I feel experiential learning is more important. ये जो हम करते हैं ना यूर्ण बच्चों को मार मार के पढ़ाना है. यूर्ण मैनने सहमे हुए, प्रॉमटाइज बच्चे देखे हैं, जिनके रिए ट्रेट एज तो आते हैं, लेकर आपके जुप्तबू नहीं का सका है, किसे देखो ना मारा बच्चा कितना पुलाईट है कितना क्या है यह तुप्टा साल को जाकर काम क्या करेगा किसे भी फील्ड में भी वजा आई-टी की फील्ड किसी म्यूजिक किसी फील्ड को ले जा बोलना है आपने तो मुणिकेज करना है लोगों के साथ और तरभियत उतारा फ्लीज स्ट्रेटेश स्टूडेंट जो गुस्ताख है वरसेश एक पुलाइट रिस्पेक्टिबल बच्चा जिसके बीज और सीज भी अगर आए है लेकिन उसकी परस्टनालिटी अच्छी है चाहिब बहुत ज्यादा एक्साल कर जाए यह सिरफ एक हमारा पॉइंटे भी हुए सकता हम किसी को फैंड नी करना जाते लेकिन एक रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि बच्चे किसी भी एक नहे पौदे की तरह होते हैं उसको ग्रोग करने कि जिसका खाल भी रखना है उसके पानी डालना है उसको धूप सेकने देनी है अपती धूप में होगा तो उसके अंदर स्ट्रेंट आएगी बैलन्स के साथ और जो गलतिया हमारे माबाप में हमारे साथ की जान के नहीं की लेकिन कोशिश करना है कि वो हम रिपीट कि ना करें धियर था तो जॉइन दो सेंतर भी जंडिश अरा, अभी, बगक्षे शुक्रण धान के लिए हम जाते जांश वो सवंग जिसकी हम बात करें जो रोलीकरा है और किसी को बहुत पसंद आ रहा है यह झैचा भी बद् e Пр पसंद आने चाहिए मेरे मेरे चोटे भाई को कभी ने कभी गुरूर ने किया ये मत सोच लेगा ओबर तो यू